प्रेक्टिस मैक्समेन परफेक्ट एडलेके प्रेक्टिस थीज माना सम्पूर्ण थाई छे वेल्कम टु माई यूट्यूब चेनल सिपी निमावद आजे आपड़े दोरन आट इंगलिस नी तारिक 372022 ना रोज जे यूनिट टेस्ट लेवाई गई छे जे एकम कसोटी लेवाई गई छे तेनी प्रस्ण ब्येंक ना अपड़े सोल्यूशन करवा जयी रहिया छे तो मित्रो तेमा सवथी पेलो क्वेश्चन अतो नीचे आपेला सब्दो माटे रैमिंग वर्ड आपो रैमिंग वर्ड एट लेके समान प्रासवाडा सब्दो तो चालो आपड़े तेसोल करिए नमबर वन तोल नुथा से B-A-L-L-B-O-L नमबर तू B-E-D-B-E-D नुथा से R-E-D-Red नमबर त्री R-I-N-G-R-ING नुथा से S-I-N-G नमबर फोर S-E-E-C नुथा से B-E-E-B नमबर फाइव D-E-A-R-D-R नुथा से H-E-A-R-H-E-A-R त्यारपचिन नमबर 6 M-A-T-M-E-T नुथा से B-A-T-B-E-D नमबर 7 F-U-N फन नुथा से G-U-N-G-N नमबर 8 C-R-Y-C-R-Y नुथा से T-R-Y-T-R-Y नमबर 9 C-A-V-E-K-E-U नुथा से H-A-V-E-H-E-U नमबर 10 B-R-O-T-H-E-R ब्रदर नुथा से M-O-T-H-E-R नमबर 11 S-A-N-D-Sand नुथा से A-N-D-AND नमबर 12 W-H-I-T-E वाइट नुथा से L-I-G-H-T-Light नमबर 13 L-O-N-G-E-R लोंगर नुथा से S-H-O-R-T-E-R नमबर 14 B-E-L-L बेल नुथा से T-E-L-L-T-E-L नमबर 15 F-O-O-D फुड नुथा से G-O-O-D गुड नमबर 16 M-A-L-E मेल नुथा से F-A-L-E फैल नमबर 17 J-U-M-P जंप नुथा से B-U-M-P बंब नमबर 18 H-O-T होट नुथा से N-O-T नॉट नमबर 19 C-O-O-K कुक नुथा से L-O-O-K लू नमबर 20 W-I-T विट नुथा से F-I-T फिट नमबर 21 M-A-P मेप नुथा से C-A-P कैप नमबर 22 H-A-T हैट नुथा से F-A-T फैट नमबर 23 F-O-G भोग नुथा से D-O-G डॉग नमबर 24 C-O-W काव नुथा से N-O-W नाव नमबर 25 G-O-O-D गुड नुथा से W-O-D वूड Now let's see the question number 2 जेमा सुचना आपेली छे निचे आपेली खाली जग्या पूरो मित्रो अहीं गणी खाली जग्या आपेली छे अने कावंस मा तेना ओप्सन आपेला छे अने ओप्सन छे तेक पोजिटिव, कमपेरेटिव अने सुपरलेटिव, एडजेक्टिव ना रूप आपेला छे जोए आपने नमबर 1 दबूर्ज खलीफा इस दखाली जग्या ब्यूल्डिंग इन दवर्ड मित्रो तमें जोई सको छो अहीं के खाली जग्या नी आगड आपेला आपेला छे ज्यारे पन खाली जग्या नी आगड आपेला आपेला ओए त्यारे खाली जग्या मा हमेशा superlative adjective एटलेके est वाड़ू est वाड़ू रूपज आवसे तो पेली खाली जग्या नो आंसर आवसे tallest देलेके बूर्ज खालीफा छे ते वर्ड मा विश्व मा सवथी उच्चा मा उची बिल्डिंग छे नंबर टू और रेट इस खाली जग्या देन और रेबिट मित्रो नंबर टू मा तमें जोई सको छो खाली जग्या नी पाछड ती एच एएन देन आपे लो छे ज्यारे पन खाली जग्या नी पाछड देन आपे लो ओए त्यारे समझी जाओ के comparative adjective नू रूपज खाली जग्या मा आउसे एटलेके ए आर वाडू रूपज आउसे तो बिजी खाली जग्या मा आउसे smaller एटलेके उन्दर छे ते रेबिट करता नानू छे नमबर थ्री इंग्लीज इज खाली जग्या देन मैथेमेटिक्स मित्रो अहीं पन खाली जग्या नी पाछड देन आपे लो छे एटले ए आर वाडू रूपज आउसे काउस मा थी एटलेके इजियर इंग्लीज इज इज इजियर देन मैथेमेटिक्स एटलेके इंग्लीज छे ते गणित करता सेहलू छे नमबर फोर अ बस इज खाली जग्या देन बुलो कार्ट मित्रो नमबर फोर मा पन तमें जोई सको जो खाली जग्या नी पाछड देन आपे लो छे एटले इयार वाडू रूपज आउसे एटले के फास्टर आउसे अ बस इस फास्टर देन बुलो कार्ट एटले के बस छे ते बड़त गाड़ा करता वदारे जड़पी चाले छे नमबर फाइव अ केमल इस खाली जग्या देन डियर मित्रो अहीं पन तमें जोई सको छो खाली जग्या नी पाछड देन आपेलू छे एटले इयार वाडू रूप एटले के हेवियर आज आउसे अ केमल इस हेवियर देन डियर एटले के उंट छे ते हरण करता वदारे वजन वाडू होई छे नमबर शिक्स अहीं फरी एक वखत तमें जोई सको छो के खाली जग्या नी आगळ आटिकल टी एच इद आपेलो छे एटला माटे सुपरलेटिव एडजेक्टिवनू रूप एटले के EST वाडू रूप ज खाली जग्या मा आउसे एटले के हायस्ट अहीं पन तमें जोई सको छो खाली जग्या नी आगळ फरी पाचो आर्टिकल द आपेलो छे एटले सुपरलेटिव एडजेक्टिवनू रूप एटले के बिगेस्ट एस्ट वाडू रूप जाऊसे एन एलिफंट इस द बिगेस्ट एनिमल एटले के हाथी छे ते सौथी मोटू प्राणी छे नाव लेट सी सेंटेंस नंबर एट अहमदाबाद is the खाली जग्याँ city in the world काउसम आपेलू छे more polluted एलिफे वधारे पोल्यूटेड most polluted एलिफे सवती वधारे पोल्यूटेड आणे खाली पोल्यूटेड एलिफे प्रदुशित तो मित्रो अहीं पन खाली जग्या नी आगड आर्टिकल द आपेलो छे ज्यारे पन आर्टिकल द खाली जग्या नी आगड आपेलो होई त्यारे कातो EST वाड़ू अथुआ तो आगड मोस्ट वाड़ू एडजेक्टिव रूपज आवी सके तो अहमदाबाद is the most polluted city in the world एले के अमदाबाद छे ते आखा विश्वमा सवथी वदारे प्रदूसीत करतू सहर छे नाव सेंटेंस नंबर नाइन मेंगो इस खाली जग्या देन एपल मित्रो अहीं पन खाली जग्या नी पाछर देन आपेलो छे एटले इयार वाड़ू रूपज आवसे एटले स्वीटर आवसे तो मेंगो इस स्वीटर देन एपल एटले के केरी छे ते सफर जन करता वदारे मिठू होई छे नाव सेंटेंस नंबर टेन अ सिटी इस खाली जग्या देन एविलेज मित्रो अहीं पन खाली जग्या नी पाछर देन आपेलो छे एटले इयार वाड़ू रूपज आवसे एटले के लार्जर रज आवसे और सिटी इस लार्जर देन ओ विलेज एटले के सहेर छे ते गामड़ा करता मोटू होई छे नाव 11 सेंटेंस नंबर रिना एज खाली जग्या एज रिटा मित्रो अहीं खाली जग्या नी आगड़ एज एज आपेलो छे आगड़ पन एज आपेलो छे औने पाछर पन एज आपेलो छे ज्यारे आगड़ औने पाछर बने एज एज अथवा तो सो एज आपेलो होई त्यारे हमेशा positive रूपज आउसे एटले के खाली adjective नुँ साधू रूपज आउसे एटले अहीं आउसे beautiful एले के रिना is as beautiful as रिता एले के रिना छे ते रिताक जेटली सुंदर छे now sentence number 12 my son is as खाली जग्या as lion मित्रो अहीं पन खाली जग्या नी आगड़ अने पाचर as as आपेलू छे एटले मात्र ब्रेव जाउसे साधू रूपज आउसे positive रूपज आउसे my son is as brave as lion एटले के मारो son छे ते सीह जेतलो बहादूर छे now sentence number 13 सुनिल is as खाली जग्या as सुमन मित्रो अहीं पन खाली जग्या नी आगड़ अने पाचर as as आपेलू छे एटले er वाड़ू अने est वाड़ू रूप डन्ने माती एक पन नहीं आवे मात्र पोजिटिव रूप एले के clever adjective नू साधू रूपज आउसे एटले के सुनिल is as clever as सुमन एले के सुनिल छे ते सुमन जेतलो जोस्यार छे नौ सेंटेंस नूमबर 14 दनाइल is the खाली जग्या रिवर इन द वर्ल्ड मित्रो अहीं पन खाली जग्या नी आगड़ अर्टिकल द आपेलो जे एटले est वाड़ू रूप ज आउसे एले के लोंगेस्ट ज आउसे दनाइल is the longest river in the world एले के नाइल नदी छे ते विश्वनी सवती लांबा मा लांबी नदी छे नौ सेंटेंस नूमबर 15 दनाइल दनाइल और दनाइल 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 ज आपेलो जे एटले est वाड़ू रूप जाऊसे एटले के होटेस्ट जाऊसे The Sahara Desert is the hottest region in the world एले के Sahara Desert छे ते आखा विश्वमा साउथी वदारे गरम प्रदेश छे Now 16, The Banana Tree is खाली जग्या देन देन नीम ट्री मित्रो अहीं खाली जग्या नी पाच्छड देन आपेलू छे एले के E-R वाडू एड जेक्टिवनू रूपज आउसे एले के ठीकर रज आउसे The Banana Tree is thicker than the नेम ट्री एले के बनानानू केडानू जाड छे केडनू जाड छे ते लिमडाना जाड करता वदारे जाडू गोई छे Number 17, Rames is एज खाली जग्या एज सुरेस मित्रो अहीं फरी पाच्छू खाली जग्या नी आगड अने पाच्छड एज एज आपेलू छे एले के positive रूपज आउसे सादू adjective नू रूपज आउसे एले के tall आउसे Rames is as tall as सुरेस एले के Rames छे ते सुरेस जेटलोज उच्चो छे नाव 18 Roti is खाली जग्या देन ब्रेड मित्रो अहीं पर खाली जग्या नी पाच्छड देन आपेलू छे एटले ER वाडू रूपज आउसे तो गुड नू ER वाडू रूप बेटर थाई छे एले बेटर आउसे Roti is better than bread एले के रोटी छे ते ब्रेड करता वदारे सारी गणाई Now sentence number 19 Mumbai is खाली जग्या सिटी देन बेंगलूर मित्रो अहीं पर खाली जग्या नी पाच्छड देन आपेलू छे एटला माटे more polluted ज आउसे एले के Mumbai is more polluted सिटी देन बेंगलूर एले के Mumbai छे ते बेंगलूर करता वदारे प्रदूसीत सहेर छे Now sentence number 20 Rames is the खाली जग्या पर्शन इन अवर सोसाइटी मित्रो अहीं पर खाली जग्या नी पाच्छड आटिकल द आपेलू छे एले EST वालू रूपज आउसे तो रिचेस्ट ज आउसे Rames is the richest person in our society एले रमेश छे ते आपड़ी सोसाइटी मा सवथी धन्वान व्यक्ती छे Now sentence number 21 Ahmedabad is the खाली जग्या city in Gujarat मित्रो अहीं पर खाली जग्या नी आगर द आपेलो छे एले टला माटे most developed city आउसे एले के most developed आउसे Ahmedabad is the most developed city in Gujarat एले के आमदावाच छे ते गुजरापनु सवथी वदारे विक्सित सहेर छे Now let's see question number 3 जेमा सुचना आपेली जे सब्दोने योग्य क्रम मा गोठवी अर्थ पुर्ण वाक्य बनावू मित्रो एमा पेलू वाक्य छे Best friends trees are our जेनू अर्थ पुर्ण वाक्य थासे Trees are our best friends एले के वरुक्षो आपणा पाका मित्रो छे Sentence number 2 To nice meet you जेनू अर्थ पुर्ण वाक्य थासे Nice to meet you एले के तमने मडीने आनन थायो Sentence number 3 This competition of is the host Mr. Parmar जेनू अर्थ पुर्ण वाक्य थासे Mr. Parmar is the host of this competition एले के Mr. Parmar छे ते आस्परदाना होस्ट छे Now sentence number 4 The participants all the best to जेनू अर्थ पुर्ण वाक्य थासे All the best to the participants एले के बदा भाग लेना रहोने सुबेच छा Sentence number 5 Ready you are question mark जेनू अर्थ पुर्ण वाक्य थासे Are you ready? question mark एले सुन तमें तयार छो Now sentence number 6 The poem ग्राम माता Wrot who question mark जेनू अर्थ पुर्ण वाक्य थासे Who wrote the poem ग्राम माता question mark एले के ग्राम माता काविया कोने लख्यू हतू Sentence number 7 In a hut lived St. Haridas जेनू अर्थ पुर्ण वाक्य थासे St. Haridas lived in a hut एले के St. Haridas छे एक जुपडा मा रहता आता Sentence number 8 The most expensive building is Burj Khalifa जेनू अर्थ पुर्ण वाक्य थासे Burj Khalifa is the most expensive building एले के Burj Khalifa सौथी खर्चार बिल्डिंग छे Now sentence number 9 Nine gems in his court had Akbar जेनू अर्थ पुर्ण वाक्य थासे Akbar had nine gems in his court एले के Akbar ना दर्बार मा नव रतनो हता Now sentence number 10 Capital Delhi is the India of जेनू अर्थ पुर्ण वाक्य थासे Delhi is the capital of India एले के दिल्ली छे ते भारतनी राध्या नी छे Now sentence number 11 The king before bowed Tansen एनू अर्थ पुर्ण वाक्य थासे Tansen bowed before the king एले के Tansen राजानी समक्स नमन कर्यू प्रणाम कर्यू Now sentence number 12 Tansen to meet Akbar was very aged जेनू अर्थ पुर्ण वाक्य थासे Akbar was very aged to meet Tansen एले के Akbar छे ते Tansen ने मडवामा माटे उत्सु कतो Now sentence number 13 White in color is milk जेनू अर्थ पुर्ण वाक्य थासे Milk is white in color एले के दूद रंग मां सफेद होई छे Now sentence number 14 Happened to you what is जेनू अर्थ पुर्ण वाक्य थासे What is happened to you एले के तमने सु थयू छे Now sentence number 15 All around the sweetness of his voice spread जेनू अर्थ पुर्ण वाक्य थासे The sweetness of his voice spread all around एले के तेना अवाज नी मधूरता चारे तरफ फिलाए गई Now sentence number 16 Who the king of kings is sings for one गुरुजी जेनू अर्थ पुर्ण वाक्य थासे गुरुजी sings for one Who is the king of the kings एले के गुरुजी मात्र एक व्यक्ति माटेज गाई छे के जे राजा अनो पन राजा छे Now sentence number 17 लावस नेहा रीड बूक्स टू जेनू अर्थ पुर्ण वाक्य थासे नेहा लावस टू रीड बूक्स एले के नेहा ने बूक्स वाच्वू गमे छे Now sentence number 18 Give a pen me please जेनू अर्थ पुर्ण वाक्य थासे Give me a pen please अथवा तो please give me a pen एले के मेरबानी करीने तमे मने pen आपो Now sentence number 19 Your do work जेनू अर्थ पुर्ण वाक्य थासे Do your work एले के तमे तमारू काम करो Now sentence number 20 Teacher is a my mother जेनू अर्थ पुर्ण वाक्य थासे My mother is a teacher एले के मारा मम्मी एक सिक्सी का छे Now sentence number 21 The highest peak is in the world Which? जेनू अर्थ पुर्ण वाक्य थासे Which is the highest peak in the world एले के विश्वमा सौथी उच्ची चोटी कई छे Now sentence number 22 Less pollution has गांधी नगर सोरी, city गांधी नगर जेनू अर्थ पुर्ण वाक्य थासे गांधी नगर city has less pollution एले के गांधी नगर सहर मां ओछु प्रदूशन छे Now sentence number 23 One of great kings the sang for Guruji जेनू अर्थ पुर्ण वाक्य थासे Guruji sang for one of the great kings एले के Guruji महान राजा माटे गाता हता Now sentence number 24 Was the best one this जेनू अर्थ पुर्ण वाक्य थासे This was the best one एले के आ एक स्रेस्ट छे Now sentence number 25 Is Burj Khalifa the building tallest जेनू अर्थ पुर्ण वाक्य थासे Burj Khalifa is the tallest building एले के Burj Khalifa छे ते सौथी उच्चामा उची building छे Now let's see question number 4 जेमा सुचना आपेली जे एवा प्रस्ण बनावो के जेनो जवाब निचे आपेल वाक्यमा लिटी दोरेल सब्दज आवे जेमा आपणे जोए sentence number 1 Ravi studied from the Nalanda Institute of Education मित्रो सौथी पेला आपणे क्रियापद गोत्वानू आ वाक्यमा क्रियापद चे studied जे वीटू भुदकार नू रूप चे एटले did study थाई जासे एटले के रवीनी आगर सौथी पेला did आवी जासे अने underlining चे नालंदा एटले के जे स्थड नू नाम चे इंस्टिटूट नू नाम चे एटले ज्यारे स्थड नाम नी नीचे underlining गोई त्यारे वेर्थी प्रस्ण पुछी सके तो आप वाक्यमा नू प्रस्णार्थ वाक्यमा थासे फ्रॉम वेर डीड रवी श्टडी अथवा तो नालंदा नी जग्याई वीच डबल्यू एज क्वेश्चन नू उप्योक करीने पन वाक्यमा बनी सके जेम के फ्रॉम वीच इंस्टिटूट डीड रवी स्टडी एले के रवी एक कई संस्था माती अभ्यास करियो आतो नाव सेंटेंस नंबर टू किरन बेदी is the first woman IPS officer of India जेमा अंडलाइनिंग छे the first woman IPS officer of India एले के वाट थी प्रस्ण बुन शे तो सवथी पेला वाट त्यार पची किरन बेदी इस छे एनने उल्टावी ने मुक्षू एले के is किरन बेदी एले के वाट इस किरन बेदी एले के किरन बेदी सुँ छे नाव सेंटेंस नंबर थ्री प्रेमचंद रोट गोदान प्रेमचंद गोदान नामनू बुक लखी अती तो अहीं पण गोदान छे एननी नीचे अंडलाइनिंग छे एले आ वाक्या पन वाट थी प्रस्ण पुछी सक्किये पर सौथी पेला आपने क्रियापद गोतिये जे रोट छे जे वी टू छे एले के भुदकार नू रूप छे तो प्रेमचंद नी आगर डीड लागी जासे अने रोट नू वी टू छे एनू वी वन एले के राइट था ही जासे तो आ वाक्या नू प्रस्णार्थ वाक्या थासे वाट डीड प्रेमचंद राइट क्वेस्चन मार्क लेके प्रेमचंदे सून लख्यू अतू नाव सेंटेंस नंबर फों महात्मा गांधी वोज बोर्न इन पोर्बंदर ओन सेकंड ओक्टोबर 1869 जेमा अंड यानू प्रस्णार्थ वाक्या वेर्थी बनावी सक्किये एलपिंग वर्ब वोज छे एटले गांधी जी महात्मा गांधी वोज ने उल्टावी ने मुक्षू तो सवती पेला वेर त्यार बाद वोज महात्मा गांधी बोर्न ओन 2nd October 1869 फर एक वखत वेर वोज महात्मा ग गांधी बोर्न ओन 2nd October 1869 नाव सेंटेंस नुमबर फाइव लास्ट येर मिता स्टेइड एट दिल्ली फोर नाइन डेज एलगे गया वर्षे मिता चे ते दिल्ली मा नौ दिवस रोकाई याती मित्रो सवती पेला क्रियापत सो दिये जे स्टेइड छे येलगे पाचड एटला के भुदकार नू रूप छे वीटू छे तो अहीं मिता नी आगर डीड मुकुओ पर से अने स्टेइड वीटू नू वीवन करूँ पर से एटला के स्टेइड नी पाचरती एडी निकली जासे अवे अंडरलाइनिंग चे ते नाइन डेज एला के नौ दिवस नी न फरी थी how many days did मिता श्टेई एट दिली लास्ट येर एला के मिता गया वर्षे दिली मा केटला दिवस रोकायाती जेनो अंसर्थ अपले खबर अच्चे 9 days मित्रो सवती पेला क्रियापत गोती है जे मेड चे वी टू छे एटले माई मदर नी आगर डीड आवी जासे अन्ने मेड वी टू नू वी वन एटले के मेक थाई जासे अंडल लाइनिंग चे इन्द नून टाइम जे समय दर्शावे चे जेरे समय दर्शक सब्दोनी नीचे अंडल लाइनिंग होई त्यारे वेंथीज प्रस्न बन से तो आ सेंटेंस नू प्रस्नार्थ वाकिया था से वेन डिड माई मदर मैक लेमन ज्यूस? एला मारी ममी क्यारे लिम्बू सर्बत बनावियो नू सेंटेंस नूमबर सेवन बार्ती एन भावेस वर इन दा होस्पिटल लास्ट वीग मित्रो ज्यारे सब्जेक नी जग्या है लके सर्वात माज ज्यारे अंडरलाइनिंग होई त्यारे ए वाक्यानू प्रस्नार्थ वाकिया डबल्यू एच ओ वू थी प्रस्न बनावि सकाई अन्ने साव सेलो छे वू थी प्रस्न बनावो जे नामनी नीचे अंडरलाइनिंग सब्जेक नी नीचे अंडर्लाइनिंग हो ए एनी जग्याए मात्र WHO मुकी देवा थी प्रस्णार्थ वाक्य बनी जाए तो आ वाक्यानू प्रस्णार्थ वाक्य थासे WHO were in the hospital last week question mark Now sentence number 8 Vandana was in her farm yesterday मित्रो अहीं पर तमें जोई सको चो ए सब्जेक वंदनानी नीचे अंडर्लाइनिंग छे तो वंदनानी जग्याए मात्र WHO WH question मुकी देवा थी प्रस्णार्थ वाक्य बनावी सकाए जेम के WHO was in her farm yesterday question mark Now sentence number 9 Rajesh was absent on Wednesday यला के Rajesh बुद्वार ना दिव से गेराजर हतु मित्रो अहीं आपड़े जोए छे on Wednesday एडलेके बुद्वार जे एक समय दर्षक सब्दनी नीचे अंडर्लाइनिंग छे एडले आ वाक्यानू प्रस्णार्थ वाक्य आपड़े वं थी बनावी सकी है तो सउथी पेला मुक्सु वं त्यार पची Rajesh was छे एन उल्टावी नहीं मुक्सु ये लगके वोज राजेस अने एपसंट वेन वोज राजेस एपसंट क्वेस्चन मार्के लगके राजेस क्यारे एपसंट हतो नाव सेंटेंस नमबर टेन यस्टरड़े एट इलेवन ओ क्लोग मोना विजिटेट द मार्केट मित्रो सवथी पेला अपड़े क्रियापत सो दिये जे विजिटेट छे यलेके V2 छे भुदकार नू रूप छे तो मोना नी आगर डीड आवी जासे अने विजिटेट जे V2 छे एनू V1 करवू पड़ से यलेके V2 छे विजिटेट नू थे जासे मात्र विजिट अन्डरलाइनिंग छे यस्टड़े एट 11 ओकलोग जे समय दर्शावे छे जेरे समय दर्शक सब्दनी नीचे अन्डरलाइनिंग होई त्यारे वेन्थीज प्रस्ण बनावी सकाई तो आ वाक्यानू प्रस्णार्थ वाक्या आरितना थासे वेन डीड मोना विजिट दा मार्केट क्वेस्चन मार्क यलेके मोना ये मार्केट नी मुलाकात क्यारे लिदियती नाव सेंटेंस नूमबर 11 सुनिता विलियम्स वस बोर्ण ओन 19 सप्टेंबर 1965 इन ओहियो जे मा अंडरलाइनिंग छे 19 सप्टेंबर 1965 जे एनी जन्मनी तारिक बतावे छे जे समय दर्शक सब्द छे येले आ वाक्या पन वेन्थी प्रस्ण बनावी सक्की तो सौथी पेला अप्टे वेन मुख सू तियार पची सुनिता विलियम्स उस चे एमाँ हेलपिंग वर वस ने आप्ण आगल लई ले ले सू एलरलाइकर कर वेन्थुनी वोर्ण विलियम्स बोर्ण इन ओहियो जे इटेंदेड जे वीटूु छे एतले माटे रमा नी आगण आपने did मुखवो पड़से औने attended v2 नू v1 करवो पड़से एतले के attended नू खाली थही जासे अंडल लाइनिंग छे to learn English, वित्रो जी अरे अंडल लाइनिंग नी सर्वा लूथी सरू थती वोई त्यारे समझी लेव आवाक्या नू प्रस्नार्थ वाक्यव वाई थिज बन से तो why did Rama attend the special classes question mark या लोके Rama खास classes सा माटे जोइन करिया आता जोनों answer था से to learn English या लोके English सिख्वा माटे now sentence number 13 मिहिर्च पेंटिंग बीजनेश एड़र्टाइजमेंट appeared in the newspaper last week एटले के मिहिर ना पेंटिंग बिजनेस नी जहे राज छे ते गया अठवडियाना छापा मा प्रदर्शित थेती गया अठवडियाना छापा मा छपाएलियाती तो मित्रो सौथी पेला क्रियापद जे अपियर्ड छे जे वीटू छे भुद्कार नू रुप छे एटले आहीं मिहिर स्पेंटिंग बिजनेस एडवर्टाइजमेंट नी आगर डीड आवी जासे अने अपियर्ड नू वीवन थाई जासे एलेके खाली अपियर्ड रेसे अंडरलाइनिंग छे ते लास्ट वीक छे एटले के गया अठ्वाड ये जे समय दर्शक सब्द छे एटले वेन थी प्रस्ण बनावी सकीए तो सौथी पेलाव से वेन त्यार बार दीड मिहिर्ड पेंटिंग बिजनेस एडवर्टाइजमेंट अपियर इन दन्यूस पेप सेंटेंस नंबर 14 रिटा एंड हर फेमेली वर इन हर विलेज फार्म येस्टरडे एटले के रिटा अने तेना फेमेली मेंबर्स गई काले पोताना गामना खेतर माता मित्रों अहीं तमें जोई सको जो के सब्जेक नी जग्याय नीचे अंडरलाइनिंग छे एटले के रिट एंड हर फेमेली नी नीचे अंडरलाइनिंग आपेली छे जेनी जग्याये मात्र डबल्यू एच को वू डबल्यू एच क्वेस्चन मुकी देवा थी आ वाक्यानू प्रस्नार्थ वाक्य थाई जासे जेमके वू वर इन हर विलेज फार्म येस्टरडे एटले के गई काले पोताना खेतर मा कोण हतु नाव सेंटेंस नंबर 15 बिना केम टू होम विद हर स्पेस्यल कुक्ड केक एले के बिना चे ए पोतानी स्पेस्यल बनावेली केक साथे पोताना घरे आवी मित्रो अही पन जोई सको जो के सब्जेक जे बिना चे एनी नीचे अंडललाइनिंग केम टू होम विद हर स्पेस्यल कुक्ड केक एले के कौन पोतानी स्पेस्यल बनावेली केक साथे गरे आवी मौ सिक्स्टीन कलापी रोट दु पोयम ग्राम माता एले कलापी ए ग्राम माता नामनू काविय लख्यो अतु तो सवुती पेला आपणे क्रियापतसो दिए जेमा क्रियापद छे रोट जे वी टू छे साधा भुद्कार नू क्रियापदा पेलू छे एतले कलापी नी आगर डीड आवी जासे अने रोट वी टू छे एनू वी वन राइट थाई जासे एलोके डीड राइट अंडल लाइनिंग छे एक ग्राम माता जे पोयम्स नू नाम छे एटला माते आप वाक्यानू प्रस्नार्थ वाक्या आपड़े वट थी बनावी सक्किये एलोके वट डीड कलापी राइट अथवा तो वीच पोयम डीड कलापी राइट आर इतना पन आपड़े आ वाक्यानू प्रस्नार्थ वीच थी पन बनावी सक्किये नाव सेंटेंस नंबर सेवंटीं, ट्रीस ब्रेथ इन ओक्सिजन, मित्रो आमा आपड़े सवथी पेला क्रियापत सोधिये जे चे ब्रेथ, जे वीवन आपेलू छे, अने वीवन नी पाछड एस के एस ज्यारे न होई, त्यारे मित्रो आपड़े आगर हेल्पिंग वर्द ड क्ला माटे आ वाक्यानू प्रस्नार्थ वाक्या बन्षे वर्ट थी, एले वर्ट डू ट्री ब्रेथ इन, एटले के व्रुक्सो स्वासमा सूं ले छे, नाव सेंटेंस नंबर एटीं, रानी वन थ्री मेडल्स इन द स्पोर्ट्स डेई लास्ट येर, मित्रो शावती पेला आपने क्रियापत सोदे, जे वन छे, जे वी टू छे, एरले के भुध्कार्नू रूप छे, एले रानी नी आगर डीड आवी जासे, अने वन जे वी टू छे, एनू वी वन थाई जासे, एले के विन थाई जासे, अने अंडर लाइनिंग छे 3 मेडल्स, मित्रो फरी पाची आया संखिया पेली छे three medals यले three नि जग्या है how many medals आवा सब्द thrive प्रस्णनी सर्वात थासे तो how many medals did Rani win in the sports day last year question mark यले के Rani ये गया वर्षे sports day मा केटला medal जीती है ती Now sentence number 19 Mr. Bride played flute in the temple मित्रो आमा पुन सौवती पयला पंड़े क्रियापद स Tapi tul सी जह प्लाइड ज़्यक भीट्व भूथ खर कार्ण मिस्टर ब्लाइट छे ए मंदिर मां सु वगाडियू Now sentence number 20 कनायालाल मुन्सी वोस बोर्न एट बरुच एले के कनायालाल मुन्सी छे तेनो जन्म बरुच मां थयू अतो मित्रो अंडर्लाइट छे ते बरुच निनी चे छे एक सहर नू नाम चे एक स्थर नू नाम चे एले आ वाक्यानू प्रश्नार्थ वाक्या वेर वह थी बनावी सकाई वेर तियार पची कनयालाल मुनसी वोज चेने उल्टावी ने मुक्सु एलला के वोज जे हेल्पिंग वर्प चेने आगर लेलेशु एलला आ वाक्यानु प्रशनार्थ वाक्या आरिक ना थसे वेर वोज कनयालाल मुनसी बोर्न? विद्यर्थी मित्रो साधा वर्पमानकार आने साधा भूतकार ना जे वाक्यों ओई छे एनू प्रशनार्थ वाक्या कई रितना बनावु कई या डबल्यू एज क्वेस्चन थी क्यारे बनावु ए वधू समझुती माटे जे सिंपल प्रेजन टेंस आने सिंपल पास टेंस जे विडियो छे एनी लिंक आ विडियो नी नीचे डिस्क्रिप्सन मा थी मड़ी जैसे तो त्यां थी वधू समझ माटे तमे जोई सको जू नाव लेट सी क्वेस्चन नंबर फाइव जे माँ सुचना आपेली जे काउसमा आपेल सब्दनों साथ आठ वाक्यमा वर्णन करो मित्रो एमाज सौथी पेलू आपेलू छे दनेचर एडले के कुद्रत काउसमा जे सब्दो आपेला छे एनो उप्योक करीने आपड़े साथ आठ वाक्यमा प्रस्णना जवाब तरीके लखवाना छे मित्रो एही में पोइट मां समझावेलू छे जेती करीने तमने समझवामा सररता रहे पन ज्यारे तमें लखो ज्यारे त्यारे एए पेरेग्राप स्वरूपे लखवा विननती छे तो चालो आपने सरू करिए I like the nature एडले के मने कुद्रत बहु गमे छे I draw a picture of nature एटले के मने कुद्रत बिशेना चित्रो दो रूजू त्यार पची काउस मां mountains आपेलू छे जेनों अर्थ थाई छे पर्वतो जे बवु अचन मां छे एटले एना माटे आपने देर आर्थी वाक्य बनावी सक्ये There are mountains in the picture एटले के चित्रो मा पर्वतो होई छे त्यार पची a river एटले के एक नदी एक नदी नी वाद थाई छे एटला माटे देर इस्थी आपड़े सरू करशू There is a river in the picture एटले के चित्रो मा एक नदी छे त्यार पची a tree एटले के एक व्रुक्स एक व्रुक्स नी वाद थाई एटला माटे पड़े आपड़े देर इस्थी वाक्य शरू करी सक्ये There is a big tree in the picture एटले के चित्रो मा एक मोट्टू रुक्स छे त्यार पची a temple एटले के एक मंदीर एक चे एटले फरी पाचू आपड़े देर इस्थी वाक्य शरू करशू There is a temple in the picture एटले के चित्रो नी अंदर एक मंदीर पन छे त्यार पची clouds एटले के वादलो जे बवव चन माँचे एटला माटे there is ने बड़े आपड़े देर आर्थी वाक्य शरू करशू There are many clouds in the sky एटले के आकासमा गणा बदा वादलो छे त्यार पची birds एटले के पक्सियो जे बवव चन माँचे एटले फरी पाचू आपड़े there आर्थी शरू करशू There are many birds in the sky एटले के आकासमा गणा बदा पक्सियो छे आने छेल्ले आपड़े लखी सक्किये I like the nature most एटले के मने उद्रत बहु गमे छे Now number two the garden एटले के बगी चो नीचे सब्दो आपेला छे एना उपर थी आपड़े वाक्यो बनावाना छे तो पेलू वाक्य आपड़े बनावी सक्किये पेलू जे point छे सब्द छे गार्डन एटले के एकच बगी चो छे एक वच्चन माँचे एटले आपड़े देरे इस्थि फूल गार्डन इन माई स्कूल यर्ले के मारी स्कूल माँ एक सुन्दर बगी जो छे त्यार पछि देर आर मेनी चिल्रन्स प्लेइंग इन द गार्डन मित्रो आहीं प्लेइंग अन्ने चिल्रन आप बेनने सब्दो नों उप्योग आपड़े एक वाक्योमा करी सक्ये there are मे ट्रीस एटले के व्रुक्सो जे बववचन मां छे एटले फरी पाच्छू आपड़े देर आर्थी वाक्या सरू करशू there are many trees in the garden एटले के बगी चामा गणा बदा व्रुक्सो छे त्यार पाची slides एटले के लपस्या तो slides पन आपड़े बववचन मां सब्द छे एटले आपड़े पन 2, 3, 4 जेटला राखो एटला लखी सक्किये तो आपड़े देर आर्थी वाक्या सरू करशू there are two slides in the garden एटले के बगी चामा बे लपस्या छे त्यार पाची swings एटले के हिचकाओ हिचका पन स्विंग्स छे एपड़े बववचन मां छे एटले फरी पाचू आपड़े देर आर्थी वाक्या सरू करशू there are four swings in the garden एटले के बगी चामा चार हिचकाओ छे त्यार पाची बगी चामा बेंची सो पन घणी बदी होई छे तो एट बववचन छे एटले फरी पाचू आपड़े देर आर्थी वाक्या सरू करशू there are many benches in the garden एटले के बगी चामा गणी बेंची सो बाकलियो छे त्यार पाची फ्लावर्स एटले के फुल चे बववचन माँ छे एटले फरी पाचू आपड़े देर आर्थी वाक्या सरू करी सक्किया there are many flowers in the garden एटले के बगी चामा गणा बदा फुलो छे औने छेल्ले तम में लखी सको I like the garden most एटले के मने बगी चो बहु गमे छे नाव नंबर थ्री माई क्लास्रूम एटले के मारो वर्ग खंड जेनी आपड़े सर्वात करी सक्किये my classroom is very big and beautiful एटले के मारो क्लास्रूम छे एक खुब मोटो अने सुन्दर छे सौथी पेल्लू सब्दा एपो छे काउंस माँ टीचर जे एक वच्चन माँ छे एटले देर इस्थिवाकिये सरू करशू there is a teacher in my classroom एटले के मारा classroom माँ सिख्षक होई छे त्यार पच्ची सब्दा पेलो छे board एटले के blackboard, whiteboard, greenboard तमें कोई पनले सरू जे एक वच्चन माँ छे एल्ड़ फरी पाच्च वापड़े देर इस्थिवाकिये सरू करशू there is a big blackboard in my classroom एटले के मारा classroom मां एक मोटो blackboard छे त्यार पची आपेलू छे table जे एक वचन मां छे एल्ले फरी पाचु आपड़े 13 इस्थी वाक यह सरू करशू There is a big table in my classroom एल्ले के मारा classroom मां एक मोट्व table पर छे त्यार पची chair जे एक वचन मां छे एले फरी पाचू आपड़े दैर इस्ति वाक किये सरू करशू There is a jail in my classroom एले के मारा classroom मां एक खुर्सी पन छे त्यार पची सब्द छे students जे बहुँवचन मापेलो जे विद्यार्थी हो एटला माटे आपड़े फरी पाचू There is ने बड़ले दैर आर्थी वाक किये सरू करवो पड़ से There are 25 students in my classroom एले के मारा classroom मां 25 विद्यार्थी हो छे तमें आया कोई पन संख्या लखी सको त्यार पची छे window जे class नी अंदर window बारी होई ते 2 होई, 3 होई, 4 होई, 2 होई, 2 होई, चन मा होई सके एले अफ़री पाचू आपड़े आया There are थी वाक किये सरू करशू There are two windows in my classroom एले के मारा classroom मां 2 बारी हो छे तमें 2, 3, 4, 8 अथवा तो 1 पन लई सको त्यार पची My classroom is very clean एले के मारो classroom छे एकदम चोखो होई छे अने छेले तमें लखी सको I like my classroom most एले के मने मारो classroom सवथी वदारे गमे छे Now number 4 A fun fair एले के आनन्द मेडो मित्रो तमें पन मेडो जोयो जशे तो अहीं सवथी पेला काउस मा फेर आपेलो छे एले के मेडो तो आपड़े देर इस्थी वाक किया सरू करशू There is a big fun fair in my village on Janmashtami मारा गाम मा चनमा श्टमी उपर मोटो आनन्द मेडो भराई छे त्यार पची छे अब बलून मेन जे एक वचनमा चे बेपन होई सके एक बेकरता वधारे पन होई सके तो आपड़े अहीं एक छे अब बलून मेन चे मेन चे एटला माटे देर इस्थी वाक किया सरू करशू There is a balloon man in the fair एले के मेडा मा एक फुगा वाडो छे Many children in the fair एले के मेडा मा घणा बदा बाड़को छे त्यार पची a giant wheel एले के मोटी चक डोर जे एक वचनमा चे एले फरी पाच्वा आपड़े देर इस्थी वाक किया बना उपर से There is a big giant wheel in the fair एले के मेडा मा एक मोटी चक डोर छे त्यार पची toy shop एले के रमकणानी दुकान पर रमकणानी दुकान आपड़े जोए एके मेडा मा तो गणी बदी होई तो आपड़ेनू बववचन करी नाक्षू एटला माटे देर आर्थी वाक्य बनशे There are many toy shops in the fair एले के मेडा मा गणी रमकणाना स्टोल होई छे त्यार पची ice cream stall एले के ice cream stall पण गणा बदा होई सके मेडा मा तो आपड़े एनू पण बववचन करी नाक्षू स्टोल नू स्टोल्स करी नाक्षू एले आपड़े देर आर्थी वाक्य शरू कर्षू There are many ice cream stalls in the fair त्यार पची magician जे एक वचन मा छे एले आपड़े देर इस्थी वाक्य शरू कर्षू There is a magician in the fair अने छेल्ले तमें लखी सको I like the fun fair most एले के मने आनन्द मेडो खूब गमे छे Now number 5 A drawing room एले के बेठक रूम जे मा पेलो पोईट आई पोजे Big drawing room जे एक जोई घरनी अंदर एले देर इस्थी वाक्य शरू कर्षू There is a big drawing room in my house एले के मारा गर्मा एक सुन्दर बेठक रूम छे It is a beautiful drawing room एले के ते खुबच सुन्दर छे त्यार पची सोफा जे एक वचन मा छे एले देर इस्थी वाक्य लखी सक्षू There is a big sofa in the drawing room एले के बेठक रूम नी अंदर एक सोफा छे त्यार पची glass table एले के टीपाई काचनी टीपाई जे एक ज़ होई अने आया एक वचन मा छे एले फरी पाचू There is a glass table in the drawing room एले के drawing room नी अंदर एक काचनी टीपाई पन छे त्यार पची नो पोइंट छे photo frame तो मित्रो आपणे जोए के होल नी अंदर photo frame 2, 3, 4 गणा बदा होई सके तो आपणे या बेनी वाद करिये एले photo frames बहुवचन मा कर नाक सु तो there are two photo frames in the drawing room एले के बेठक रूम नी अंदर 2 photo frame लगावेली छे त्यार पची flower pots जेटले के फूल दानी जे एक वच्चन मा छे एले फरी पाचू आपणे देर इस्थिवाक्या बनाव सु there is a beautiful flower pot in the drawing room एले के बेठक रूम नी अंदर एक सुंदर फूल दानी छे त्यार पची television एले के टीवी जे एक वच्चन मा छे अने एक कज होई तो फरी पाचू आपणे देर इस्थिवाक्या बनाव सु there is a big smart television in the drawing room एले के बेठक रूम नी अंदर एक सरस्म जानू smart TV पन छे त्यार पची window एले के बारी एक पण होई सके बेपण होई सके आपना या बे निवाद करिए तो देर आर्थी वाक्या बनाव सु there are two big windows in the drawing room एले के बेठक रूम नी अंदर बे मोटी बारियो पन छे त्यार पची फैन एले के पंखो जे एक ज होई अने एक वच्चन मा छे एले फरी पाचू आपने देर इस्थिवाक्या बनाव सु there is a fan in the drawing room एले के drawing room मा एक पंखोपन छे अने छेले आपने लखी सकीए I like my drawing room the most एले के मने मारी बेठक रूम खुब गमे छे तो विद्यार्थी मित्रो आशा राखू छुँ के आ वीडियो द्वारा तमने गणू बदू समझानू असे गणू बदू नवू जानूआ मैडू असे तो आ वीडियो बनावानों हेतू छे मात्रने मात्र प्रेक्टिस के तमें वदूने वदू प्रेक्टिस करी सको अने सारा मां सारा एक्जाम मां मार्श लावी सको जो तमने आवीडियो पसंद आवी होए तो लाइक करो सेर करो अने सब्सक्राइब करो माई यूट्यूब चेर्मनल सिपिन निमावद फरी मरसू नवा एक टोपिक साथे नवा एक विशय साथे तब तक जय हिन जय बारत